मैं mv sutapa road trip में जा रही हूँ नॉर्थ ईस्ट में। हम तीन लड़की, मैं mv sutapa, टॉबी दी और तपति दी, इन तीनों मिलके निकल पड़े रोड ट्रिप के लिए नॉर्थ ईस्ट में। मैं mv sutapa 17 डे का वीडियो मैंने अपलोड किया है। हर डे हम लोग कहाँ पर रुके हैं, कहाँ से कहाँ जर्नी किया, ये वीडियो मैंने पहले अपलोड किया है। अब हम करूँगी पूरा नॉर्थ ईस्ट ट्रिप का ये video. My dear friends, last तक ये वीडियो देखना, क्योंकि हम लोग चार स्टेट घूमने में कितना पेट्रोल खर्च हुआ, कितना किलोमीटर रन किया है और होटल कितना लिया है, पूरा डिटेल्स ये वीडियो पे है।
দু একটা গাড়ি দূর থেকে দেখা যাচ্ছে, হেডলাইট জ্বালিয়ে আসছে। শুধু রাস্তা দিয়ে গাড়িতে চড়ে যাচ্ছি, এতেই মনে হচ্ছে বিশ্ব দর্শন হচ্ছে।
पहला दिन हम लोग रुके सिलीगुड़ी पे, सिलीगुड़ी पे रात बारह बजे आए। सेकेंड डे हम लोग हाशीमारा पे रुके थे।
ये Assam का हाउली डिस्ट्रिक्ट है, हाउली का बारपेटा। यहाँ पर हम टैंकी फुल किया है, इसी पेट्रोल पंप में टैंकी फुल किया है।
यहाँ पर
असमिया लैंग्वेज में लिखा हुआ है, बंगाल के साथ, बंगाली लैंग्वेज के साथ सिमिलरिटी है।
हम लोग पीने का पानी पेट्रोल पंप से ही लेती हूँ, यहाँ पर भी पानी ले रही हूँ।
चार घंटा हम कंटिन्यू ड्राइव किया, उसके बाद बारपेटा हाउलिया में रुके हैं।
প্রবলেম হয়ে গেছে, জর্ণাদি হাজব্যান্ড একটু অসুস্থ, হ্যাঁ এই জন্য আমরা দুইজন আর একজন হচ্ছে টপি, ওর ভালো নাম হচ্ছে রুমা বর্ধন।
अब तो साढ़े ग्यारह, ग्यारह बीस हो गए टाइम।
पहला दिन तो हम लोग सिलीगुड़ी आने में इतना रात हो गए थे, बारह बज गई, क्योंकि बहरमपुर में दो घंटा जैम में थे। उसके बाद डालखोला, डालखोला में फोर आवर्स जैम पे हम लोग रुक गए थे, इसलिए लेट हो गए। तो हाशीमारा पे हम लोग रुक गए सेकेंड डे।
दो बजकर पाँच मिनट हुआ, अब स्टार्ट कर रही हूँ कामरूप का। ये फिर से भूल गई है मैं, ये क्या बाईहाटी चढ़ाई लिया, बाईहाटी चढ़ाई लिया, चढ़ाई लिया, ये बाईहाटी चढ़ाई लिया जगह है और कामरूप डिस्ट्रिक्ट है।
বাইহাটি চারাইয়া মঙ্গলদৈ রোড।
और जा रही हूँ तेजपुर के लिए, पूरा तेजपुर जाके रुकूंगी, 78 kilometre from here.
Third day हम लोग तेजपुर में रुके थे।
এই মাঝখানে মাঝখানে অবশ্যই দেখা যায়।
Let's go dear viewers,
Let's go.
Fourth day गाड़ी रन कर रही हूँ।
पहला जो नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, हम लोग तवांग जा रही हूँ, Arunachal का तवांग। हम लोग भालुकपोंग होके जा रही हूँ, क्योंकि हम लोग ऑनलाइन परमिशन नहीं किया है। तो भालुकपोंग में हम लोग परमिशन किया है, उसके बाद गाड़ी हम लोग स्टार्ट कर रही। ये जो पिछला है ना, पिछले थोड़ा आधा घंटा पहले रास्ता बहुत ख़राब था, अब तो रास्ता ठीक ठाक ही है, बट बहुत क्लाउडी हो गए। आप लोग भी देख रहे हैं कितना क्लाउडी है ये रास्ता। और हम लोग जहाँ पर रास्ता ख़राब था हाफ एन आवर रुक गए क्योंकि धस हुआ है उधर, पूरा धस नामे है, तो रुक गई हम लोग। उसके बाद हम लोग फिर ना गाड़ी स्टार्ट कर दी। अब तो रास्ता ठीक ठाक ही है। कभी कभी इतना क्लाउड आते हैं, पूरा रास्ता सामने से कुछ देखा ही नहीं देते हैं। अब तो थोड़ा क्लाउड क्लियर हो गया, ठीक ठाक ही है। चलो चलते हैं आगे जाके हम लोग देखते हैं कहाँ पर रुकूंगी, क्योंकि शाम होने से पहले हम लोग रुकना चाहती हूँ, रात में हम लोग ड्राइव नहीं करती हूँ। ये देखो फिर से पूरा क्लाउडी हो गई, फिर से पूरा क्लाउडी हो गई, क्योंकि कभी कभी क्लाउड आते हैं और कभी कभी रास्ता क्लियर भी होते हैं, क्लाउड निकल जाते हैं। और जब भी क्लाउड आते हैं मेरा गाड़ी तो पूरा स्लो हो जाते हैं, क्योंकि मैं तो पहली बार माउंटेन में ड्राइव कर रही हूँ और बहुत स्लो ही ड्राइव करती हूँ। देखो क्लाउड है सामने, इसलिए मैं भी बहुत धीरे चला रही हूँ गाड़ी, बहुत ही स्लो चला रही हूँ।
चेक पोस्ट में वेट कर रही हूँ, तो पति परमिशन का जो लेटर, पास लेटर, वो परमिशन लेटर दिखाने के लिए जा रही हूँ। टेंगा पे डिनर कर रही हूँ, ये बहुत अच्छा।
फोर्थ डे हम लोग टेंगा पे रुके। टेंगा भी ना बहुत ही अच्छा है रुकने के लिए। और हम लोग उसके बाद फिफ्थ डे जर्नी स्टार्ट कर दी। ये रास्ता भी बहुत अच्छा है और वेदर भी बहुत अच्छा है। देखो हम, हम लोग फिफ्थ डे का जर्नी स्टार्ट कर दी, सुबह स्टार्ट कर दी, सेवन ओ क्लॉक हम लोग जर्नी स्टार्ट कर दी। चलो हम लोग बोमडीला पे आ गए। ये बोमडीला है, बोमडीला बहुत अच्छे जगह है, सब लोग आते हैं। कोई कोई तो बोमडी बोमडीला तक ही राइड करते हैं। ये बोमडीला बहुत सुंदर जगह है, रुकने के लिए भी बहुत सुंदर है, बट लेकिन हम लोग नहीं रुकेंगे, आगे जाऊंगी, क्योंकि हम लोग तो आज सेला क्रॉस करना चाहती हूँ, सेला पास। ये देखो बोमडीला बहुत ही सुंदर है और क्लीन भी है ये बोमडीला। बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं और साइट सीन करते हैं। हम लोग के पास इतना टाइम नहीं है बोमडीला में साइट सीन करने के लिए, क्योंकि हम लोग अब तो तवांग ही हम हमारे टारगेट है। आज शायद हम लोग सेला पास कर क्रॉस करूँगी, उसके बाद देखते हैं कहाँ रुकूंगी। कोशिश करूँगी तो तवांग तक नहीं जा पाऊँगी तो बीच में कोई जगह पे रुक जाऊँगी। यह हम लोग बोमडीला क्रॉस कर रही हूँ। बहुत ही सुंदर ये शहर बोमडीला Arunachal का।
हम लोग इस बार रुक गए क्योंकि इसी जगह से नीचे नीचे बोमडिला शहर है। देखो यहाँ से हम लोग गाड़ी रुका दिया, यहाँ पे गाड़ी रुका दिया और नीचे बोमडिला सिटी है। तो हम लोग थोड़ी देर यहाँ रुक गई। वेदर भी बहुत अच्छे है और बोमडिला शहर का फोटो खींच रही हूँ यहाँ से।
हेलो डियर फ्रेंड्स, बोमडिला पे रुक गई। बहुत बार सुना है फ्रेंड लोग के पास बोमडिला और बहुत सारे यूट्यूबर बोमडिला आया है राइड करके। तो ये ख्वाब मेरा पूरा हुई, बोमडिला राइड करके आई, सेफली आई। अल्टीट्यूड है या नियर about 8000 feet ऊंचाई में, स्टीप था तो अच्छा लगा और थोड़ा ब्रेक लिया है।
eighteen eight thousand
Forty five forty five minutes में हम लोग आ गए टेंगा से बोमडिला। और हिंदी पे इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरा बहुत सारे फ्रेंड्स है जो नॉन बंगाली है, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया है, अरे यार कुछ तो हिंदी पे बोलो जो हमको समझ जाएगा। तो मैंने बोला मुझे हिंदी इतना अच्छा आता नहीं है, बोले जैसा भी है तब भी तो हम लोग समझ जाएंगे, इसलिए हिंदी बोल रही हूँ। ओके चलो इस बार।
अब तो ये नज़ारा बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। ये देखो आगे का नज़ारा बहुत अच्छा लग रहे हैं, देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। और इसी जगह पे कार राइड कर रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा लग रहे हैं जो इतना ऊंचाई में कार राइड कर रही हूँ। पहली बार आई हूँ माउंटेन में, ये पहली बार राइड है मेरा। तो ये रास्ता तो अच्छा ही है। सुना है सेला पास, सेला पास से आगे मतलब सेला पास पहुँचने में अठारह किलोमीटर रास्ता बहुत ही ख़राब है। तो सो अठारह किलोमीटर ही ख़राब है, इससे तो अठारह किलोमीटर छोड़ के तो रास्ता बहुत अच्छा है। तो ये रास्ता तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, देखो बहुत ही सुंदर है। हम लोग तो गाड़ी पे, कैमरा पे आ, सामने का व्यू दिखा रही है, बट साइड में भी बहुत अच्छा है, सुंदर है, बहुत ही सुंदर है नज़ारा और रास्ता भी बहुत ही अच्छा है।
क्या दिया?
यहाँ पर हम थोड़ा ये फ्रूट्स लिया, कीवी लिया है और तीखा वाला हरा मिर्च लिया और इसी दुकान का जो थोड़ा थोड़ा गोल गोल मिर्च होते हैं पहाड़ का, वो मिर्च भी लिया, अचार वाला मिर्च।
टू सिक्सटी अचार वाला।
देखो डियर फ्रेंड्स, इस बार साइड में <laughs> दिखा रही हूँ, ये साइड वाला नज़ारा बहुत ही सुंदर है। पहले तो हम लोग आगे वाला और रोड का नज़ारा दिखा रही थी, इस बार देखो साइड का व्यू बहुत ही सुंदर है, बहुत सुंदर। आप लोग भी आ सकते हैं ये कार लेके और बाइक लेके।
बहुत सुंदर रास्ता भी बहुत ही सुंदर है। अभी तो बहुत ही अच्छा रास्ता मिला है, आगे जाके थोड़ा ख़राब होगा वो सेला पास से नीचे। तो ये देखो बहुत अच्छा लग रहा है। और रोड बहुत ही मतलब क्या है, बड़ा है, ऐसा कुछ नहीं है, दो गाड़ी तो जा ही सकते हैं और पास देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होते हैं। यहाँ पर बोर्ड पे है तवांग 144 किमी, पता नहीं है शायद आज तवांग नहीं पहुँच पाऊँगी, बीच में कोई जगह पे रुकना पड़ेगा क्योंकि अभी तो दोपहर भी हो गए। मैं Mountain Vlogs Sutapa, मेरा ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मेरा चैनल। मैं बहुत सारी एडवेंचर वाला वीडियो लेके आते रहूँगी ये चैनल पे। ये दिरांग है, दिरांग में हम लोग पेट्रोल ले रही हूँ क्योंकि अब तो तवांग तक कोई जगह पे पेट्रोल पंप नहीं मिलेगा, सेला पास तक तो को, कोई जगह पे नहीं मिलेगा, सुना है जंग में मिल सकता है, इसलिए हम लोग टैंकी फुल कर रही हूँ।
दिरांग है ये, दिरांग में हम गाड़ी का फ्यूल ले रही हूँ, टैंकी फुल किया।
हम लोग दिरांग पे गाड़ी का टैंकी फुल कर लिया, उसके बाद हम लोग ये दिरांग सिटी जो है वो क्रॉस कर लिया। ये देखो ऊंचाई भी है बहुत, ऊपर चढ़ रही हूँ और बहुत ध्यान से चलाना पड़ रही है। ऐसे रास्ते पे जैम नहीं है, बहुत सारी कम ही है गाड़ी, बट यहाँ का लोकल गाड़ी है ना, बहुत तेज़ आते हैं, बहुत जोर आते हैं। और जो आर्मी वाला जो गाड़ी है ना, वो तो और भी बहुत तेज़ आते हैं। चलो दिरांग क्रॉस कर रही हूँ हम लोग। रास्ते पे काम चल रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग महिलाओं को देख रही हूँ काम करने में, लड़का से तो ज़्यादा लड़की लोग काम कर रहे हैं। ये देखो हम लोग लड़की लोग को ज़्यादा देख रही हूँ, लड़का से लड़की लोग ज़्यादा है। सेला के पास आ गए हम लोग। ये देखो रास्ता भी बहुत ख़राब है और वेदर भी क्लाउडी हो गए हैं। मैं तो हैज़र्ड लाइट जला दिया। देखो रास्ता ख़राब है और बहुत स्टीप।
अल्टीमेटली हम लोग छः बजे पहुंच गई जोंग में, तवांग नहीं पहुंच पाई क्योंकि शाम हो गई, पाँच हो गए और फाइव फिफ्टीन ऐसा ही हुआ, साढ़े पाँच बजे के अंदर होटल में पहुंच गई। रिस्क नहीं लिया, सब ट्रेवलर जो गाड़ी है, ट्रेवलिंग गाड़ी, वो ट्रेवलर गाड़ी जा रहे थे, बोल रहे थे चलो हमारे पीछे पीछे आ जाओ, तो क्योंकि वो तो प्रोफेशनल है ना, हम तो प्रोफेशनल नहीं है, <laughs> इसलिए हम रुक गए जंग में। यहाँ से अभी चालीस किलोमीटर जाना पड़ेगा तवांग। कल सुबह हम लोग तवांग जाऊंगी। चलो बाय।
हम लोग तवांग पहुंच गए और तवांग में हम लोग दो दिन रुके थे।
तवांग हम लोग सिक्स डे पे आया है। सिक्स डे हम लोग तवांग पे रुके हैं और उसके बाद हम लोग दो दिन तवांग पे स्टे किया। उसके बाद वापस हम लोग जर्नी स्टार्ट कर दी। अब हमारे सेकंड जो स्टेट है वो Meghalaya. Meghalaya का हम लोग चेरापूंजी का सोरा पे जाऊंगी। हम लोग अब निकल पड़े सोरा के लिए। ये जो रास्ता है ना, टोटली डाउन रास्ता है, डाउनवर्ड। बहुत ही मतलब जब चढ़े थे ना ऊपर पूरा स्टीप था। अब तो डाउन नीचे जा रही हूँ, बहुत ही धीरे केयरफुली चला रही हूँ।
हम तवांग से आगे, तवांग से चालीस किलोमीटर आगे हम देखते हैं।
ये सेला लेक है, सेला लेक का सामने हम तीनों हैं और बाहर आ रही हूँ। ये देखो सेला छोड़ूंगी हम लोग। यहाँ पर कुछ फ़ोटो खींचा है, रुक के कुछ फ़ोटो खींचा। तो अपू दीदी आगे जा रहे हैं। ये welcome to सेला, यहाँ पर फ़ोटो खींचने के लिए हम लोग रुक गए। जाने के दिन भी बहुत सारी फ़ोटो खींचा है। ये आने का दिन हम लोग नीचे आ रही हूँ। जब तवांग जा रही थी तब तो बहुत रास्ता ख़राब था और उस रास्ते पे काम चल रहे थे। पहाड़ है ना, इसलिए रास्ते पे हर टाइम काम चलते रहते हैं। देखते हैं आगे जाके वो रास्ता ठीक हो जाएगा तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि बहुत ही रास्ता ख़राब था तब आने के दिन। देखो आने का दिन भी ये जो ख़राब रास्ता था ना, पूरा क्लाउडी हो गए थे। अब तो दोपहरी हुआ है, साढ़े ग्यारह हुआ है, ऐसा लग रहा है पूरा शाम होने वाला है। पूरा क्लाउड में भरा हुआ है और रास्ता भी ख़राब है। मेरा तो हैजार्ड लाइट चल रहे हैं। ये देखो मैं रुक गई क्योंकि आगे से गाड़ी आ रहे हैं और रास्ता ख़राब है, इसलिए मैं रुक दिया गाड़ी। और ये आर्मी गाड़ी है, बहुत सारे एक साथ आते हैं। ये देखो गाड़ी के अंदर हम तीनों, ये तपो दीदी पीछे है, टॉबी दी आगे है और गाड़ी का अंदर का कुछ दृश्य आप लोग को दिखा रही हूँ। तो सेल्फी मोड में ये वीडियो है। और ये देखो आगे वाला फिर फॉगी हो गई वो इधर। ये देखो ख़राब रास्ता है, बहुत ख़राब रास्ता है आगे वाला रास्ता। और साइड में देखो ये साइड का नज़ारा सुंदर ही है, बट रास्ता ख़राब है। रास्ता थोड़ा बहुत ख़राब ही होते हैं। जब आप रोड ट्रिप के लिए निकले हैं ना, पूरा रास्ता बहुत अच्छा मिलेगा ऐसा हो ही नहीं सकते। कोई कोई जगह पे बहुत ही रास्ता ख़राब होगा और कभी-कभी तो रास्ता बहुत ही अच्छा होगा। हम लोग नाइन डे पे रूपा पे रुके थे और उसके बाद हम लोग रुके हैं रूपा से गुवाहाटी, गुवाहाटी पलटन बाज़ार। उस पलटन बाज़ार में एक होटल में हम लोग रुके थे।
नेक्स्ट हम लोग नाइन डे पे हम लोग पहुंच गई शिलोंग में। शिलोंग पुलिस बाज़ार हम लोग रुके थे, पुलिस बाज़ार में। पुलिस बाज़ार में उस दिन हम लोग रात दस हो गए पहुंचने में। तो हम लोग उस दिन होटल थोड़ा महंगा हो गया क्योंकि डेढ़ हज़ार और ना तो इसी टाइम तक हम लोग होटल हज़ार क्रॉस नहीं किया। बहुत अच्छा अच्छा ही होटल मिला है, थाउजेंड में ही मिल गए। और शिलोंग में थोड़ा महंगा हो गया होटल, तब भी ठीक ही है, बहुत ही अच्छा है ये होटल मिला है। और हम लोग हज़ार रुपया में जो होटल में था ना, वो होटल भी बहुत ही अच्छा है। पता नहीं है शायद लॉकडाउन चल रहे हैं, लॉकडाउन पीरियड है, इसलिए बहुत ही कम पैसे में मिल गए हैं होटल।
দাঁড়া ওই
আমি শিলিগুড়ির সামনে গিয়ে দাঁড়াই।
Meghalaya का सोरा में हम लोग दो दिन रुके थे, तो दो दिन हम लोग Meghalaya एक्सप्लोर किया है। सोरा पे दो दिन रुके, उसके बाद सोरा से हम लोग निकल गए Tripura के लिए। तो Tripura जाने में दो दिन लगा है। एक दिन तो हम लोग जोवाई पे रुके हैं और नेक्स्ट डे हम लोग धर्मनगर में रुके हैं और उसके बाद पूरा अगरतला जाके रुके हैं। अगरतला हम लोग काकुली दी के घर में रुके। हम लोग अब Tripura हो गए। ये Assam ऑयल से हम लोग टैंकी फुल किया है। टैंकी फुल करके आज ही हम लोग पहुंच जाऊंगी अगरतला। अगरतला काकुली दी के घर जाऊंगी। हम तीन लड़की मिलके कार राइड में निकल गए। पहले गए हम लोग Arunachal का तवांग, उसके बाद Assam होके हम लोग गए Meghalaya. Meghalaya से हम लोग गए Tripura. Tripura जाने के बाद Tripura का फर्स्ट अर्जुन पुरस्कार प्राप्त प्लेयर मंटू देवनाथ महाशय हम लोग को पुष्पस्तबक दे के संवर्धना दिया। बहुत अच्छा लगा ये मिलके।
Continue two and half an hour drive किया। अब अम्बासा में हूँ, अम्बासा से जा रही हूँ नीचे। हम लोग अब घर के लिए ही स्टार्ट किया है, घर जाने के लिए हम लोग आज स्टार्ट किया है Tripura से।
घर के ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। अब तो Assam आ गए। ये ब्रह्मपुत्र नद के ऊपर जो ब्रिज है वो ब्रिज क्रॉस कर रही हूँ हम लोग। चलो आगे चल रही हूँ, जितना जल्दी हो सके घर जाऊंगी।
हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर घर से निकले हैं रोड ट्रिप के लिए, नॉर्थ ईस्ट एक्सप्लोर करने के लिए। तवांग, Arunachal, Meghalaya, Tripura और Assam थोड़ा कंप्लीट किया है। तीन स्टेट अभी भी नहीं हुआ, वापस आना पड़ेगा। तो आज हम लोग छोड़ रही हूँ सिलीगुड़ी, घर पे जाऊंगी, सब ठीक ठाक रहेगा तो हम आज घर पे ही सोएंगे। बोलो तब दीदी।
একদম ঠিক, সব কিছু ঠিকঠাক চললে, এতদিন যেমন চলেছে সেইভাবে ঠিকঠাক মতন চললে আজকে আমরা রাতে গিয়ে ঘরে খাবো, ঘরে।
दस तारीख। टबी दी।
হুম, আজকে আমাদের জার্নি কমপ্লিট হয়ে গেল। আজ আমরা পৌঁছে যাব নিজের বাড়িতে, নিজের ঘরে। এতদিন ঘুরলাম, দারুণ এনজয় করলাম। আপনারা চলে আসুন, এইভাবে আমাদের কাছে বেরিয়ে পড়ুন।
ओके बाय बाय सिलीगुड़ी। छोड़ो ये देखो, ये में हम लोग थे, ये वाला होटल। अब गाड़ी ओके छोड़ रही हूँ, बाय। ये फराक्का है, फराक्का ब्रिज हम क्रॉस कर लिया। अब यहाँ पर पेट्रोल ले रही हूँ, ये शायद लास्ट ही होगा यहाँ से पेट्रोल।
हम लोग चार स्टेट घुमा है नॉर्थ ईस्ट का, पहले भी बोल चुकी, फिर भी एक बार बोल रही हूँ। Arunachal, Meghalaya, Assam, Tripura. टोटल हम लोग रन किया है 4241 किमी और पेट्रोल खर्च हुआ है 236 लीटर और पेट्रोल का पैसा खर्च हुआ है 23,496 रुपी। और होटल का जो खर्च है हज़ार करके लिया है होटल, सिर्फ शिलोंग, शिलोंग में डेढ़ हज़ार लिया है और जो हम 17 डेज था वो हज़ार करके लिया।
कृष्णनगर नवद्वीप मोड़ पे हूँ हम लोग। तपो दीदी को यहाँ से हम लोग उठाया और यहाँ छोड़ दी, दादा भी है और यहाँ तपो दीदी को बाय बाय कर रही हूँ। बोलो तपो दीदी कैसा?
দারুণ দারুণ, পরে সব বলবো, গল্প যতদূর বলা মোটামুটি বলা হয়ে গেছে, এবার নতুন করে আবার শুনবে।
हाँ हाँ, हाँ, एट एट नाइन्टी फाइव हुआ, एट नाइन्टी फाइव हुआ। अब तपो दीदी को बाय बाय कर रही हूँ, दादा भी है। Okay bye, very नाइस जर्नी हम लोग।
হ্যাঁ, একদম বাহাদুর জার্নি হয়েছে, বাহাদুর ট্যুর হয়েছে। হ্যাপি আমি, হেভি হ্যাপি। এ ভাবা যায় না, ভাবা যায় না, তাই না?
नॉर्थ ईस्ट का तीन स्टेट हम लोग एक्सप्लोर करके आ गई, Assam, Arunachal, Meghalaya, Tripura, ये चार स्टेट घूम के हम लोग आ गई।
সত্যি ভাবা যায় না।
चलो देखते रहना, ये वीडियो अपलोड करूंगी। माय डियर फ्रेंड्स लोग सब्सक्राइब करना, लाइक देना, कमेंट करना।